हाय दोस्तों, मेरा नाम जैनेन्द्र चतुर्वेदी। दोस्तों, आज हम किस विषय पे बात करेंगे? आज हम बात करेंगे कि जीपीएस के द्वारा वेब पॉइंट कैसे मार्क किया जाए। जैसे कि मान के चलिए 11 केवी की लाइन बनी हुई है या एलटी लाइन बनी है, तो उसमें हम देखेंगे कि आखिर पहले से दूसरे पोल के बीच की लेंथ कितनी है, स्पान कितना है जिसे कहें, दूसरे से तीसरे पोल के बीच का स्पान कितना है, या तीसरे से चौथे पोल के, या जो भी नेटवर्क बना हुआ है, एलटी लाइन है या एचटी लाइन है, कितने भी किलोमीटर की हो, तो उसको देखो उसके बीच की लेंथ फाइंड आउट करने के लिए, पोलों के बीच की है ना, पोल के बीच का स्पान फाइंड आउट करने के उसके दो तरीके हैं। या तो हम जीपीएस के माध्यम से वो लेंथ फाइंड आउट कर सकते हैं, या दूसरा तरीका है मैनुअली तरीका, मतलब बाय यूजिंग टेप, टेप के माध्यम से फाइंड आउट किया जा सकता है। बट जो जीपीएस के माध्यम से फाइंड आउट करना ये ज्यादा अच्छा तरीका रहेगा, है ना, क्योंकि इसमें क्या है, एक्यूरेसी ज्यादा अच्छी आएगी। तो अब देखिए हमें क्या करना है, जीपीएस के द्वारा वेब पॉइंट कैसे मार्क किया जाए या जीपीएस पॉइंट। ये देखिए आपको यहाँ पर दिख रही है, ये लाइट बटन है, ये जो है ना यहाँ, ये देखिए लाइट बटन दिख रही है और ये आपकी बैक बटन है। तो हम क्या करेंगे, लाइट बटन को कुछ समय के लिए दबा के रखेंगे। ये जैसे ही लाइट बटन हमने चालू की ना, देखिए ये लाइट बटन चालू करके रखें, ये गार्मिन लिख के आ रहा ना, तो ये ओपन हो रहा है, थोड़ा सा समय लगेगा ये ओपन हो जाएगा। ओपन हो गया। अब इसमें देखिए कई पॉइंट आ रहे हैं, तो हमें क्या करना है, हमें जाना है मार्क वेब पॉइंट। ये आपको मार्क वेब पॉइंट दिख रहा है ना, तो अब मार्क वेब पॉइंट में जब हम गए तो ये सेंटर वाली, ये जो बीच की बटन, इसको एक बार आप क्लिक करिए, क्लिक किए या ये यहाँ पर आए, ये अपन ने इसको क्लिक किया, ये थोड़ा सा ये क्लिक हो गया। कितना पॉइंट बता रहा है, 201। तो अभी ये पॉइंट ओके नहीं हुआ, ये जीपीएस पॉइंट आपका मार्क नहीं, ये 201 आया। जब इसको आप एक बार क्लिक कर दोगे, ये जो बीच की बटन है ना, इसको एक बार आप और क्लिक करेंगे तो ये आपका मार्क हो जाएगा। ये डन का ऑप्शन है ना, ये आपने ये यहाँ पर करेंगे तो ये हो गया, तो ये 201 पॉइंट मार्क हो गया, मतलब ये पहले पोल के लिए आपका जीपीएस पॉइंट हो जाएगा। ठीक है, जब आप साइड में करेंगे तो आपको इसी तरह करना रहेगा। अब आप नेक्स्ट पोल पे गए, फिर आप इसको क्या एक बार फिर क्लिक करेंगे, ये यहाँ पर आप जीपीएस मार्क पॉइंट, ये 202 हुआ। अब 202 हुआ तो इसको एक बार आप क्या करेंगे और क्लिक करेंगे, ये यहाँ पर डन पे आना है अपने को, है ना, इसको एक बार आप क्लिक किए तो ये 202 मार्क हो गया। इसी तरह से जब आप तीसरे पोल पे जाएंगे, सेम प्रोसीजर आप अपनाते चले जाएंगे, तो ये क्या होगी, आपकी पहले से दूसरे पोल के बीच की लेंथ आ जाएगी। इसी तरह से आप तीसरे के लिए जैसे।